नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, पिछले एपिसोड में आपने देखा कि हुडकेश्वर थाना क्षेत्र अंतर्गत किस प्रकार से 9 वर्षीय एक नाबालिग लड़की के साथ में किस तरीके से उसे तकलीफ दिया जा रहा था, उसका यौन शोषण किया जा रहा था और बेशर्मी की सारी हदें पार करके उसके साथ जो किया जा रहा था शायद हम आपको बता नहीं पाएंगे ठीक से किस तरीके से उसके चटके दिए जाते थे, गर्म तवे से चटके दिए जाते, जलती हुई सिगरेट से चटके दिए जाते थे और यहाँ तक कि चाकू को गर्म करके उसके प्राइवेट पार्ट्स वगैरह तक को जलाया जाता था। और अभी भी कई चीज़ें ऐसे हैं जो हम कैमरे के सामने शायद बोल नहीं पाएंगे क्योंकि बोलना उचित नहीं है, लेकिन इस दर्द की गहराई को मैं समझता हूं कि आप समझ सकते हैं कि आखिर वो 9 वर्ष की लड़की कि, किस परि, किस प्रकार से उस पीड़ा को झेलते आ रही होगी और ना जाने कितने साल ऐसे ही बिता दी। इसमें nagpur पुलिस को एक बड़ी कामयाबी मिली कि जो 3 आरोपी है उसमें से एक आरोपी जिसका नाम है ताहा अमन इश्तियाक अहमद खान, इसको गुरुवार की शाम को nagpur एयरपोर्ट से nagpur पुलिस ने अरेस्ट किया है। अन्य जो 2 आरोपी है वो जो अरेस्टेड जो अभी आरोपी है उसका एक साला और उसकी वाइफ, ये 2 आरोपी अभी भी पुलिस गिरफ्त से बाहर हैं। आपको बता दूं कि जो इसकी वाइफ है उसकी तबीयत हमेशा ख़राब हुआ करती थी। मूल रूप से ये हैदराबाद की इस, इनका मायके है और जब भी इसकी तबीयत ख़राब होती थी तो हैदराबाद में ट्रीटमेंट करती थी। अभी तक जो हमारे पास जानकारी है उस जानकारी के हिसाब से हैदराबाद में जो महिला आरोपी है उसके पिता जिस सोसाइटी जिस बिल्डिंग में रहते थे वहाँ एक सिक्योरिटी गार्ड काम करता है। सिक्योरिटी गार्ड के बच्चे ज़्यादा है, 6-7 लड़कियां हैं शायद उसको। इसी वजह से उसने कहा कि दीदी आप nagpur में रहते हैं तो मेरी एक लड़की को लेकर जाइए, वो आपकी सेवा करेगी, आपका देखरेख रखेगी और उसे पढ़ा लिखा के काबिल अफसर बना दीजिए। बाप तो ये सोच रहा था कि लड़की nagpur में जाके दीदी की सेवा कर रही है, पढ़ाई कर रही है और सब कुछ ठीक है। उस गरीब को क्या पता था कि उसके लड़की के साथ में इतना बेरहम तरीके से अत्याचार किया जा रहा है। यहाँ तक कि पीड़ित महिला का जो भाई है वो जब भी हैदराबाद से nagpur आता था इस 9 वर्षीय लड़की के साथ में यौन शोषण करता था, उसका बलात्कार करता था और पीड़ा की सारी हदें उस लड़की ने पार कर दी, इतना वो बर्दाश्त कर चुकी है। कि जो महिला आरोपी है उसके भाई की पहली शादी टूट चुकी है और दूसरी शादी उसकी जुड़ने वाली थी, कहीं बात भी चल रही थी और उससे पहले इतना बड़ा मामला सामने आया। पुलिस ने लोकेशन ट्रैक किया आरोपियों के, जिसमें से एक आरोपी का लोकेशन मिला बेंगलोर एयरपोर्ट पे। पुलिस ने इसकी जांच पड़ताल की कि आखिर बेंगलोर से इस नाम का आरोपी कहाँ जा रहा है, तो पता चला कि nagpur ही आ रहा है। यहाँ बंदोबस्त लगा हुआ था, जैसे ही nagpur पहुंचा nagpur पुलिस ने अरेस्ट कर लिया। इस पे जोन 4 के डीसीपी विजय सागर क्या कहते हैं वो सुनते हैं।
अ, घटना अशी होती की अ, त्या एक अ, तिथे घरामध्ये मुलीला म्हणजे कोंडून ठेवलं होतं आणि ज्या पद्धतीनं मुलींच्याकडे अधिक विचारणा केली असता तिनं तिच्यावरती सातत्यानं शारीरिक अत्याचार होत होते अशी अशी बाब सांगितली. त्यानुसार जो आहे की आमची पोलीसची टीम तिथं पोहोचली. पोलीसच्या टीमनं पोहोचून सविस्तर माहिती वगैरे घेतलेली आहे. मुलीचं प्रश्नोत्तर स्वरूपामध्ये बयान घेतलेलं आहे आणि या बयानाच्या अनुषंगानं ज्या पद्धतीनं मुलीनं सांगितलं की तिच्यावरती फिजिकल अत्याचार होत होता त्या अनुषंगानं आपण अधिक गुन्हा दाखल केला. गुन्ह्याच्या दृष्टीनं आपण मुलीचं मेडिकल वगैरे केलेलं आहे आणि ज्या पद्धतीनं मुलगी सांगते तीन आरोपी मुख्यतः त्यांच्याविरुद्ध आपण गुन्हा दाखल केलेला आहे. यातील जे कुटुंबीय जे आहेत ते बेंगलोरला गेलेले होते. त्या अनुषंगानं आपण त्या गुन्हा गुन्हेगार जे आहेत ते त्यांच्या ते मागावरती होतो. आरोपी ज्या ज्या आम्हाला माहिती मिळाली की ते परत येत आहेत तर आपण त्यावरती ट्रॅप करून त्या आरोपीला ताब्यात घेतलेला आहे. अधिक दोन आरोपी आहेत त्यांच्यासाठी पण आपली टीम वर्कआउट करत आहे. एकंदरीत या गुन्ह्यामध्ये एक आरोपी अटक केलेला आहे आणि अधिकचा तपास चालू आहे.
दोस्तों, हर कोई यही कामना कर रहा है कि जल्द से जल्द आरोपी पकड़े जाएं और इस तरीके के दर्दनाक जो हादसे हुए हैं, जो काम हुआ है nagpur में, ये वाकई में nagpur वासियों का दिल दहला कर रख दिया है। ये घटना दिल्ली की निर्भया कांड को याद दिलाती है और ये मासूम जिस यातना को अभी तक बर्दाश्त करते आई है, भगवान ना करे कि फिर से किसी के साथ में इस तरह की घटना हो। खास बात यह भी है कि पड़ोसियों को सचेत रहने की आवश्यकता है। किसी को भी किसी के ऊपर इस तरह का कोई संशय है तो तुरंत कम से कम पुलिस को खबर तो करना ही चाहिए। आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ सिर्फ INBCN NEWS पे। अ, जैसे ही अपडेट इस मामले में होगा हम आप तक फिर लेकर आएंगे। हमारे साथ आप जरूर बने रहें।